अच्छा मुझे बताओ कि दूसरी रिकॉर्ड अच्छा चलो ठीक है, कोई ना। तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं biotechnology and its application. अभी तक biotechnology में क्या क्या हो रहा है हमने वो देख लिया था। अब कैसे कैसे एंजाइम को तोड़ा, डीएनए को तोड़ा गया, जोड़ा गया, फिर उसको बैक्टीरिया में या जिसमें भी डाला गया, जीन ऑफ इंटरेस्ट से लाया गया, मार्केट में लॉन्च किया गया, हमने ये देखा था। ठीक है, अब हमने ये सब क्यों किया गया, असल में इसका यूज क्या है, उसका एप्लीकेशन क्या है, हम वो इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। अब क्या करें प्रीत, लाइट नहीं आ रही। स्कैम किया था हमने, प्रोडक्ट तो रिटेल में है। अरे बहुत भारी लैंग्वेज यूज कर गई इफ्रा, मेरे सर के ऊपर से तो चली गई। ठीक है, तो हम ये करने वाले हैं आज। ठीक है, एप्लीकेशन कर लेते हैं, है ना, जरूरत क्या है, हम क्यों कर रहे हैं ऐसे जिंदगी में। हमारा क्वेश्चन है यार, मतलब हम किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, क्यों किए जा रहे हैं। चलो एक का तो आंसर आज मिले, मिल, मिल जाने वाला है, हम क्यों कर रहे हैं। ठीक है, तो अ, अपन स्टार्ट करते हैं कि यार अपन ने जैसे कोई भी प्रोडक्ट लिया है, कोई भी उसको बनाना शुरू किया है, ठीक है, और हम इतना लार्ज क्वांटिटी में बना रहे हैं, तो यार इवेंचुअली ना कहीं ना कहीं ये हमारे काम आने वाला है। ये तो मेडिकल फील्ड में काम आने वाला है, एग्रीकल्चर में काम आने वाला है, इंसानों के लिए काम आने वाला है, कहीं ना कहीं आने वाला है। तो तीन क्रिटिकल रिसर्च एरिया है biotechnology के, तीन रिक्वायरमेंट है। पहला तो जैसा अपन ने देखा कि यार कैटलिस्ट अच्छा होना चाहिए। दूसरा, ये सब कैटलिस्ट भी तभी काम करेगा जब ना जो ऑप्टिमम कंडीशन है जहां पे ये कैटलिस्ट काम करने वाला है वो कंडीशंस अच्छी होनी चाहिए। और तीसरा ये कि जो डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस अपन ने अभी तक पढ़ा था वो ढंग से होना चाहिए। ऐसा नहीं मोनिका स्कैम चला रही है और स्कैम चल जाए, मोनिका का स्कैम रोकना है अपन को किसी भी तरीके से। तो मोनिका का स्कैम रुकेगा तभी एक अच्छा प्रोडक्ट मार्केट में आ पाएगा, नहीं तो मोनिका जैसे लोग चूना लगा देते हैं मार्केट में। ठीक है, तो ये सारी चीजों का ध्यान में रखते हुए अब हम इसके एप्लीकेशन पे आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब हम जैसे अगर एग्रीकल्चर की सबसे पहले हम बात करते हैं एग्रीकल्चर की, किसकी? एग्रीकल्चर की। तो एग्रीकल्चर में ना क्या चीजें हैं, तीन चीजें हैं जो अपन को ध्यान रखनी है। एग्रीकल्चर में क्या देखेंगे, फूड प्रोडक्शन बढ़ाना है। ऐसा नहीं एग्रीकल्चर में जाके आप बोल दो कि मैं मेरे को पानी का प्रोडक्शन बढ़ाना है, नहीं, एग्रीकल्चर में तो खाने का प्रोडक्शन बनाए बढ़ाएंगे ना। तो पहला है एग्रो केमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर हो जाए, ठीक है, कि मतलब केमिकल्स का यूज कम हो जाए। दूसरा ऑर्गेनिक हो जाए यार एग्रीकल्चर। और तीसरा ये हो जाए कि जेनेटिकली इंजीनियर्ड, जेनेटिकली इंजीनियर्ड मतलब ये biotechnology, मतलब उसमें कोई मैनिपुलेशन करके जो क्रॉप है वो कुछ ऐसी हो जाए कि जिसमें हमें कुछ डालना ही ना पड़े। ठीक है, देखो एक ग्रीन रेवोल्यूशन भी चला रहा था जिसके अंदर फ़ूड सप्लाई वगैरह का ध्यान रखा गया था कि सबको मिले, अच्छा खाना मिले, पर वो अकेला काफ़ी नहीं था, ठीक है? हमें ना यील्ड बढ़ानी थी कि मतलब अच्छी खेती बाड़ी ना अच्छी हो जाए। तो अब ये खेती बाड़ी अच्छी होने के लिए किसान लोग बेचारे क्या कर रहे थे? फर्टिलाइज़र डाल रहे थे, पेस्टिसाइड डाल रहे थे, पर इसकी वजह से क्या हो रहा था यार, वो तो एक महँगा भी आता है, तो वो एक अच्छा ऑप्शन नहीं था। और दूसरी चीज़ क्या थी यार, महँगा आने के साथ साथ ना ये एनवायरमेंटल पोल्यूशन बहुत कर रहा था, तो दोनों जगह से ही नुकसान थे। तो हमें कुछ ऐसा चाहिए था कि यार जो कोई नुकसान भी ना करे और हमें और हमारे किसानों को फ़ायदा दे दे। तो हमने क्या किया, बायोटेक्नोलॉजी में दिमाग लगा के हमने क्या किया, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स को काम में लिया गया, ठीक है, जेनेटिकली मॉडिफाइड। अब हमने क्या किया, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म में सबसे पहले जो आ जाते हैं, इसको ना शॉर्ट में जीएमओ भी बोलते हैं। एग्रीकल्चर में हम बात करें तो वो हो गए प्लांट। हमने प्लांट्स को यार कुछ कुछ करके मॉडिफाई कर दिया, हमने प्लांट्स में कुछ ऐसा मॉडिफाई कर दिया कि उनको है ना क्या नाम है पेस्टिसाइड, उनको इनकी सबकी जरूरत ना पड़े फर्टिलाइजर और केमिकल्स की, है ना। अब जेनेटिकली मॉडिफाइड जो प्लांट्स है वो अलग-अलग तरीके से काम में आ सकते थे। तो मॉडिफिकेशन में हमने क्या किया, प्लांट में ऐसा हमने क्या किया है, तो हमने प्लांट्स में क्या किया कि एक तो जो क्रॉप थी उसको हमने बहुत स्ट्रेस, वो जो स्ट्रेस है बहुत तेज धूप बारिश है उसको झेल पाए, हमने उसको उस लायक बना दिया है। दूसरा कि यार वो you know pesticide पे ज्यादा डिपेंडेंट थी तो उसका हमने पेस्टिसाइड पे डिपेंडेंस थोड़ा सा कम कर दिया है। दूसरा कि यार मतलब जब काटने के पोस्ट हार्वेस्ट जो लॉस होता है ना लोगों को, कि सॉइल इरोजन जैसे हो जाता है और भी बहुत सारी चीज होती है, वो थोड़ा कम हो जाए। और दूसरा कि उसमें जैसे कुछ भी हम डाल रहे हैं तो प्लांट्स में जैसे खाद डाल रहे हैं या कुछ भी डाल रहे हैं, पानी डाल रहे हैं, तो उसको एफिशिएंटली एब्जॉर्ब कर पाए, ठीक है। और उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू कि पता पड़ा आपने किसी पेड़ पे चावल उगाए हैं, अब चावल इतने गंदे क्वालिटी के होंगे तो ना आप खाओगे ना मैं खाऊँगी, पर उसी अमाउंट में एक अच्छी क्वालिटी अपन को मिल जाए, हमने उसमें ऐसे ऐसे चेंजेस कर दिए। जैसे गोल्डन राइस है, जैसे गोल्डन राइस की क्वालिटी क्या है, गोल्डन राइस की क्वालिटी क्या है कि उसके अंदर ना विटामिन ए बहुत अच्छा हो, बहुत ज्यादा होता है, है ना। क्लियर है सबको? गोल्डन राइस में विटामिन ए बहुत ज्यादा होता है। यहाँ तक सबको क्लियर है? अभी तक किसी को कोई कंफ्यूजन आ रहा है तो बताओ, है ना। तो देखो अब ये सारी बातें हो गई। तो अब जब हम कुछ एप्लीकेशंस के बारे में पढ़ने वाले हैं जो हमने प्लांट में एग्रीकल्चर में किए थे, production of pest resistance plant, ठीक है, जिसने क्या किया, which could decrease the amount of pesticide use, decrease the amount of pesticide use कि मतलब ये पेस्टिसाइड का यूज़ कम करने के लिए ये सब कुछ किया गया था। तो सबसे पहले हम जो पढ़ने वाले हैं, वो है हम बेसिलस थुरिंजिएंसिस जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं बी टी क्या बोलते हैं? बी टी बोलते हैं शॉर्ट में। ठीक है? क्लियर है सबको? एक सेकेंड देना मेरे को। तो मैंने क्या बताया? एम देखो, आपको पता पड़ गया होगा। एक है इसका एम क्या है? अमाउंट ऑफ़ पेस्टिसाइड यूज़ हम इसको काम में ले रहे हैं ताकि जो पेस्टिसाइड यूज़ हो रहा है ना प्लांट में वो कम हो। तो अब हम इसको किस तरीके से काम में लेने वाले हैं, हम वो पढ़ने वाले हैं। तो पहला है, देखो, इसके अंदर ये क्या करता है? बीटी थोरिसिजेनस है ना, ये बीटी टॉक्सिन रिलीज़ करता है। क्या रिलीज़ करता है? बीटी टॉक्सिन तो फिर इसको क्या किया गया? हमने इस टॉक्सिन को डाला बैक्टीरिया में, वहाँ पे जाके इसने क्लोनिंग शुरू कर दी। मतलब बैक्टीरिया में जाके मैंने आपको बताया था क्लोनिंग होगी। तो जिसकी वजह से क्या होगा? Resistance to insect without need for insecticide. ठीक है? इंसेक्टिसाइड की ज़रूरत नहीं पड़ी, पर फिर भी उसने इंसेक्ट के अगेंस्ट इंसेक्ट के अगेंस्ट अपने अंदर रेजिस्टेंस बिल्ड कर लिया। ठीक है? क्लियर है सबको? तो जिसकी वजह से ये क्या बन चुका है? बायो पेस्टिसाइड बन चुका है यार ये। मैंने क्या बताया था? ये खुद हमें पेस्टिसाइड का यूज़ कम करना था और वो कैसे बना? हमने इसी को बायोपेस्टिसाइड बना दिया। देखो, ऐसा तो नहीं है ना कि हम पेस्टिसाइड क्या होता है कि हमने पेस्टिसाइड डाला, हम पेस्टिसाइड खेत में डाल रहे हैं, पेड़ों में डाल रहे हैं, जिसकी वजह से क्या होगा कि भैया उसकी ग्रोथ अच्छी होगी। हम वो क्यों डाल रहे हैं? ताकि इस पे कीड़े ना लगे। आपने दवाई क्यों छिड़की है? ताकि उस पर कीड़े ना लगे। पर हमने उसके अंदर इस बैक्टीरिया प्लांट के अंदर ही कुछ भी करके कुछ ऐसा डाल दिया है, बीटी टॉक्सिन, जिसने इसमें क्लोन कर दिया और प्लांट को ही ऐसा बना दिया है कि वो खुद ही प्लांट बायोपेस्टिसाइड बन गया है। तो उसे बाहर से पेस्टिसाइड की ज़रूरत पड़ेगी क्या? नहीं पड़ेगी। अभी समझ आया है कैसे काम कर रहा है कि भैया वो खुद एक बायोपेस्टिसाइड बन चुका है, तो उसे बाहर से उसकी ज़रूरत नहीं है अब, ठीक है ना? ठीक है, तो अब आप एक इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ पे है कि यार ये जो बीटी टॉक्सिन है यार ये खुद बहुत खतरनाक है, खुद बहुत जहरीला है, तो क्या प्लांट में डालने से प्लांट मर नहीं जाएगा? नहीं, प्लांट मरेगा नहीं, क्योंकि ये exist as inactive protein, ये इनएक्टिव प्रोटीन के फॉर्म में प्रेजेंट होता है। ठीक है, सबको क्लियर है? जब कोई कीड़ा आया, अब क्या मैंने बताया, दवाई आपने छिड़कते हो, ये सब करते हो इसके लिए। अब क्या किया, कोई भी कीड़ा, अब ये खुद एक पेस्टिसाइड बन चुका है, ये वाला प्लांट खुद पेस्टिसाइड बन चुका है कि मतलब कोई कीड़ा काट के दिखाए फिर मैं तेरे को बताता हूँ। तो इसने क्या किया, कोई कीड़ा आके काटा है पेड़ को, तो क्या हुआ, ये इसके अंदर जो बीटी टॉक्सिन था वो कीड़े ने खा लिया है। तो अब जैसे कीड़ा खाएगा वो एक्ट, ये जो इनएक्टिव फॉर्म में था ना, ये एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। किसमें? ये इनएक्टिव फॉर्म से यहाँ पे ये इनएक्टिव में था और यहाँ पे ये एक्टिव में हो जाएगा। तो ये जैसे इनएक्टिव से एक्टिव में कन्वर्ट होगा तो क्या होगा, जो बेचारा उसकी जो एंडोथीलियम है उसके कीड़े के गट में, वो उसका क्लीवेज हो जाएगा, लाइसिस हो जाएगा और बेचारा मर जाएगा। सबको क्लियर है कि हमने कीड़े को कैसे मार दिया है? और जैसे मैंने आपको कुछ कीड़ों के बारे में बताया, जैसे कौन से कीड़ों को मारेगा, ऐसे चलते फिरते सारे कीड़ों को नहीं मार दिया कि आगे रेप्टाइल्स को मार दिया, नहीं नहीं, जैसे लेपिडोप्टेरन्स, ठीक है, और जैसे कौन से होते हैं, डिप्टेरन्स होते हैं और सिलियोप्टेरन्स होते हैं, इनको मारेगा। तो ये पूरा साइकिल समझ आया कि कैसे ये खेल खेला गया है, कैसे पागल, हाँ राइट राइट अंजलि, ये पॉइंट, हाँ ये था due to alkaline nature pH of gut, ठीक है, ऑफ इंसेक्ट। तो ये समझ आया ना ये कैसे खेल खेला गया है। आप बाहर से दवाइयां छिड़क रहे हो पेड़ पे, आपकी भी मेहनत जा रही है, बेचारा पेड़ बोल रहा है क्या ये मेरे पे बारिश किए जा रहे हो आप, नहीं है ना। तो ये ऐसे ये सारी चीजें की गई और कैसे की गई कि आपने पेड़ को ही आप बायो पेस्टिसाइड बना दिया है। क्लियर है सबको, समझ आ रहा है मैं क्या बता रही हूँ? किसी को कोई भी कंफ्यूजन आ रहा है? अब जो दूसरा है, एक हमने इसके बारे में पढ़ लिया है, किसके बारे में, बैसिलस थुरिंजिएंसिस के बारे में पढ़ लिया है, ठीक है। हाँ, और जैसे फिर इसके अंदर ना और भी आ जाते हैं, लाइक यार आप इसके बारे में भी जान लो, जस्ट लाइक हाँ ना, फिर वो भी आ जाते हैं, जैसे cry one A C B C में आ गया, क्राई टू ए सी आ जाता है, तो आप ये कॉर्न बोरर्स में डाला जाता है, वो डिपेंड करता है कि अपन को किसके अंदर क्या डालना है। ये डाला जाता है कॉटन बॉलवर्म्स को कंट्रोल करने के लिए। ये डिपेंड करता है कि आप किस में क्या डाल रहे हो, जैसे कॉर्न बोरर के लिए ये डाला जाएगा, कॉटन बॉलवर्म के लिए ये डाला जाएगा, वो डिपेंड करता है। फिर ये क्राई क्राई क्या है, इसको हम बोलते हैं क्राइजीनी बोलते हैं, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है कि यार आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आपका इंटरेस्ट क्या है, ठीक है, ये क्लियर है। तो अब हम जो दूसरा पढ़ रहे हैं वो हम पढ़ने वाले हैं नीमाटोड मिलो डी जीन इनकॉग्नेट।
ठीक है, बहुत गंदा सा, बहुत बड़ा सा नाम है, पर आपको याद रखना पड़ेगा। नीमेटेड मिलोडिजाइन इनकॉग्निटो। ठीक है, तो अब ये क्या करता है, इसको ये इन्फेक्ट करता है रूट ऑफ टबैको प्लांट। जो टबैको प्लांट की रूट है ना, ये जाके उसको इन्फेक्ट करता है। ठीक है, जिसकी वजह से ये क्या यील्ड करता है, क्या रिजल्ट करता है, R N A I. Ma'am ये आर एन ए क्या है? R N A interference strategy. RNA interference strategy मतलब आरएनए के साथ इसने खेल खेला है, मतलब ये आरएनए को कुछ कुछ करके ऐसा मैन्युपुलेट करेगा अपने हिसाब से हमें जो चाहिए था। तो क्या करता है ये, क्या करता है, देखो मैं लिख के बताती हूँ आपको ये क्या करता है, ये क्या खेल खेलता है। ये खेल करता है, it will do the silencing of specific mRNA due to complementary double stranded RNA molecule that bind to and prevent transcription. याद है मैंने आपको मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में पूरा बताया था साइलेंसिंग वगैरह, और आपको ये भी बताया था कि एक आरएनए डबल स्ट्रैंडेड क्यों नहीं होता है, हमेशा सिंगल स्ट्रैंडेड ही क्यों होता है, क्योंकि अलग-अलग प्रोटीन वो नहीं बना सकता, जिसकी वजह से हमारे को आगे जो ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन चाहिए वो होगा ही नहीं। ठीक है, तो क्या किया, ये जो नीमेटोड है ना मेलोडिजाइन इनकॉग्निटा, इसने क्या किया, रूट ऑफ यहाँ पे जाके इन्फेक्ट किया, जिसकी वजह से क्या हुआ, ये वाली स्ट्रेटजी चालू हो गई। तो इस स्ट्रेटजी में क्या हो रहा है, साइलेंसिंग ऑफ स्पेसिफिक एमआरएनए, जो एमआरएनए है इसकी साइलेंसिंग होना शुरू हो जाती है। और कैसे होती है, कॉम्प्लीमेंट्री डबल स्ट्रैंडेड आरएनए, जिसकी वजह से वो जो पूरा ट्रांसक्रिप्शन है, मैंने क्या बताया था, जहां पे डबल स्ट्रैंडेड आरएनए आ जाएगा वहां पे ट्रांसक्रिप्शन होगा ही नहीं, सिर्फ सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए हमें चाहिए होता है ट्रांसक्रिप्शन के लिए। ये हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, है ना। याद आ रहा है किसी को ऐसा कि बिल्कुल दिमाग से उड़ चुका है, इतना टाइम हो गया तो? यस मैम याद आ गया, यस मैम याद आ गया। और बाकियों को याद आ रहा है नहीं? बाकियों के बारे में क्या है वो बताओ।
तो देखो, अब ये कैसे काम कर रहा है? हमने देख लिया काम क्या कर रहा है, पर काम कैसे कर रहा है वो देखते हैं। अब क्या करते हैं? एग्रो बैक्टीरियम वेक्टर जो है, जो कि क्या है? नीमाटोड स्पेसिफिक जीन इसको डाला गया एग्रोबैक्टीरियम के साथ ही इसको जोड़ा जाता है, ठीक है? ये जो नीमाटोड है ना, मैंने आपको बताया, इसको एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर के साथ जोड़ा गया। जोड़ा गया, ये रहा, ये जोड़ के ये रहे दोनों, है ना? ये वन और टू, वन और टू, इन दोनों को जोड़ा गया और इसको डाला गया होस्ट के अंदर, पेड़ के अंदर डाला गया है, ठीक है? इंट्रोड्यूस इनटू होस्ट प्लांट अब क्या किया गया है? Introduction was such that produce, it will produce. Introduction ने जब हमने डाला तो उसने क्या प्रोड्यूस किया? Both sense and anti sense nonsense वाला सेंस नहीं है, अपन ने जो बायोमोलिक्यूल्स में पढ़ा था ना opposite three dash five dash और फाइव डैश और three dash sense anti dash sense anti sense है ना? वो वाला आरएनए दोनों प्रोड्यूस कर देता है इन होस्ट तो अब दो आरएनए प्रोड्यूस हो रहे हैं यार। मैंने क्या बताया था? दो आरएनए बन के कंप्लीट हो चुके हैं यहाँ पे। तो मतलब क्या बन गया? Double stranded RNA double stranded RNA form हो चुका है। तो जैसे डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना तो क्या इनिशिएट करेगा वो? Initiated R N A I ये जो मैंने स्ट्रेटेजी आपको बताई ना, ये वाली स्ट्रेटेजी ये देखो आरएनए इंटरफेरेंस स्ट्रेटेजी यहाँ पे आरएनए इंटरफेरेंस स्ट्रेटेजी शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह से क्या हो जाएगी? साइलेंसिंग हो जाएगी, कटना पीटना शुरू हो जाएगा, और क्या हो जाएगा? जो पैरासाइट है, जो पैरासाइट उसको जाके इन्फेक्ट करेगा, वो could not survive वो सरवाइव कर ही नहीं पाएगा। क्लियर है सबको कैसे ये सारा काम चला है? ये जो खेल खेला गया पूरा, वो समझ आया ना आपको कि मतलब कितना दिमाग चलाया यार मतलब ये बेकार बेकार से जो लोग हैं एग्रो मतलब नीमाटोड, वैसे तो कोई काम का नहीं है, पर फिर भी हमने इसको हमारे हिसाब से मैनिपुलेट कर लिया और प्लांट को बचा लिया। दूसरा ये बेसिलस थुरिजिनस, ये खुद भी बेकार था, ये क्यों? क्योंकि गंदा सा बहुत टॉक्सिक प्रोटीन बना रहा था, पर फिर भी हमने इसे हमारे हिसाब से पेड़ में काम में ले लिया है। तो कैसे ही पेड़ में काम में लिया है, कैसे ही पूरी कहानी चली है कि उसको पेस्टिसाइड में कन्वर्ट कर दिया गया है। मेरे को लगता है ना बहुत कंफ्यूजन हो जाता है यार बेसिलस थुरिजिनस का, इसको थोड़ा सा रटना पड़ता है बेसिलस थुरिजिनस वाले को, क्योंकि वो क्लियर नहीं होता कि हमने कैसे पेस्टिसाइड डाला है, और वो खुद हमें पेस्टिसाइड ना डाल के हमें उसी को पेड़ को पेस्टिसाइड बना दिया है, जिसकी वजह से अब उसको आके इंसेक्ट नहीं खाएगा। तो I think ये स्टोरी से आपको क्लियर हो गया होगा अभी कि ये कैसे कैसे बना है, कैसे कैसे नहीं बना है, है ना। किसी को यार कोई भी कंफ्यूजन आ रहा हो ना तो बोल दो अभी, ऐसे शर्माओ नहीं, जिसको जो भी थोड़ा सा भी डाउट है ना कि मैम नहीं समझ आ रहा है, ये है वो है, बता दो। समझ तो आ रहा है ना? तो मतलब देखो मैं ये देख रही थी, मैं पढ़ाते पढ़ाते मैं दो चार बच्चे तो ऐसे लेफ्ट कर जा रहे हैं, तो मैं वही सोच रही हूँ उनको समझ आ रहा है या नहीं समझ आ रहा है जो आप लेफ्ट कर रहे थे, ये दो तीन बच्चे जो मेरे को पता है कौन कौन लेफ्ट किया है। क्योंकि अगर आपको नहीं आ रहा ना तो हाथों मेरे को बता दो, मैं आपको उसी वक्त क्लियर कर सकती हूँ, है ना। वैसे मैं आपको दिख रही थी कि अगर आज मैं आपको वीडियो ऑन करती तो एक मिनट देखते हैं, रुको, दिख रहा है क्या हम, बताओ। नहीं यार, थोड़े थोड़े है ना, थोड़े थोड़े, ठीक है। अब आप ढूंढने की कोशिश करो, जैसे आपने आज क्लास में शुरुआत ही यहीं से करी थी कि मैम को ढूंढ रहे हैं, तो वही करो। तो ये बेटा ये बताओ यार, आप लोगों को सब समझ तो आ रहा है, किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं आ रहा है ना? ठीक है। और ये बताओ कल आपका टेस्ट है क्या?